भी हा दोस्तों कैसे आप से वे हैं으 और मैं अभी अपने दुकान पर हूं मैं फिलाल अपने दुकान जैनि से हम जाने में जाने वाला हूं मैं ठिकली बजार लगती है कि उने से अगर हिंदी मी बोलें उनकिन कैसी लगती है ऐनकि बजार अब फिलाल तो मैं अपने दुकान पर हूँ, यह देख सकते हैं, मैं भी दुकान पर बैठाओं, अब थोड़ी देर में निकलूंगा यहां से, और आप लोग को भी तिखाएंगे, जाओंगा मैं बजार पर, तो आप लोग को भी तिखाऊंगा, हार्ट भी बोलते हैं, इसे अच्छी लगेगी, कैसे होते हैं गाओं के मारके, चलिए चलते हैं फिर, आगे दिखाते हैं आपको, तो फाइनली हम पहुँच चुके हैं बजार में, यह देख सकते हैं आप, यह हमारी बजार, और चलते हैं अंदर आपको, पूरी बजार दिखाते हैं, यहां सब बजा पूर्वर शरू ओगई हुई है का चले यह एमारे सामने पानी पूरे गोल गप परौप प्रूम अदिए देख सकते हैं इसकूल है यहां का हाई स्कूल है पहले मिडिल स्कूल था रभाई इसकूल हो चुका है और यह हैं देखिए इदर इस सामने वह मंदिर है इस तरफ था हमना है चलिए बजार के तरफ चलते हैं कि अब देख सकते हैं मिट्टी के बरतन हो गएदा अभी मिलते हैं यह तर कुछ कप्ले वाले बैठे हुए है यह स्कूल का में गेट है चलते हैं आगे और भी यह तालाब है यहां जश्ट बजार के सामने ही यह सामने से स्कूल है इसली है ऐसे ही होते हैं गाओं के बाजार हाट तो आज चुके हैं यह देखे इधर देख रहे हैं यह देखिए हैं सबजी और इस तरफ यह इद्गाह है इद्गाह के सामने ही बाजार लगती है और धर होटल वगए रहे देखिए ऐसे ही होते हैं गाओं के हाट दो तिन गंटे के लिए लगते हैं बस दो पेर के बाद से लगते हैं देखिए मुझे कुछ लेना नहीं था बस आप लोगों को दिखाना था देखिए चले चलते हैं फिर अब ये सौटकट रास्ता है इधर सा ही चलेंगे हो गया घूम लिए मारकेट है तो ये जो आप देख रहे हैं ये इदगाह है और जो इस तरफ देख रहे हैं ये थाना है ये थाना की बाउंडरी है और ये इदगाह की बाउंडरी है और ये हमारे घर की तरफ जाती है इस सौटकट है इधर से जल्दी पहुँच जाएंगे जल्दी नहीं तो आप देख सकते हैं आपको दिखा दे रहे रास्ता और बने रहे हैं मेरे साथ मिलते हैं मिलते हैं फिर दूसरी वीडियो में तब तक के लिए अपना खयाल रखेगा जैहिन अल्लाहाफेश और आपको मैं एक तरफ एक बार पीछे से दिखा देता हूं कि देख लेजिए यह रास्ता है यह पूरे थाना के बाउंडरी है तो जो जो